काशुबा जूनियर रोहित को लेकर अपने प्लेनेट पर चला गया है, क्योंकि काशुबा ने फ्यूचर देख लिया है और काशुबा ये जान चुका है कि आज से 18 साल बाद जूनियर रोहित काशुबा को मार देगा। इसलिए काशुबा जूनियर रोहित को यूनिवर्स की किसी ऐसी जगह पर ले जाकर मारना चाहता है जहां टाइम हमेशा के लिए रुक गया हो। मतलब यूनिवर्स की ऐसी जगह जिसका ना तो पास्ट हो और ना ही फ्यूचर। काशुबा नहीं चाहता कि Krrish अपने पिता रोहित मेहरा की मदद से टाइम ट्रैवल करके जूनियर रोहित के प्रेजेंट में मर जाने के बावजूद भी उसको जिंदा वापस ले आए। इसलिए काशुबा जूनियर रोहित को यूनिवर्स की ऐसी जगह पर ले जाकर मारना चाहता है जहां टाइम है ही नहीं। अब रोहित मेहरा, जिसको प्रेजेंट और फ्यूचर का Krrish पास से प्रेजेंट में ले आए हैं, को काशुबा के इरादों के बारे में पता चल जाता है। फिर जब जादू बताता है कि काशुबा ने अपने प्लेनेट को यूनिवर्स में कहीं छुपा दिया है, तब रोहित मेहरा कहता है कि मैं जानता हूं कि काशुबा जूनियर रोहित को लेकर अपने प्लेनेट के साथ कहां चला गया है। रोहित मेहरा कहता है कि काशुबा ब्लैक होल के अंदर अपने प्लेनेट को लेकर चला गया है और ब्लैक होल में जो एक बार चला जाए वो कभी वापस नहीं आ सकता। लेकिन काशुबा ने ब्लैक होल के रहस्य को जान लिया है, इसलिए काशुबा ब्लैक होल जहां टाइम का कोई मतलब नहीं है पर ही जूनियर रोहित को मारकर वहां से जिंदा वापस आना चाहता है। फिर रोहित मेहरा कहता है कि ब्लैक होल के अंदर जाकर ही हम काशुबा को मार सकते हैं और जूनियर रोहित को जिंदा वापस ला सकते हैं। फिर रोहित मेहरा बताता है कि ब्लैक होल से वापस सिर्फ वही आ सकता है जिसने ब्लैक होल के रहस्य को समझ लिया है और जो पास्ट या फ्यूचर से नहीं आया है। मतलब रोहित मेहरा ब्लैक होल के रहस्य को तो समझ गया है, लेकिन रोहित मेहरा पास्ट से आया है, इसलिए अगर रोहित मेहरा एक बार ब्लैक होल के अंदर चला गया तो कभी वापस नहीं आ पाएगा। इसका मतलब फ्यूचर से आया हुआ Krrish और जादू भी ब्लैक होल पर एक बार जाने के बाद कभी वापस नहीं आ पाएंगे। ये सब जानने के बावजूद भी रोहित मेहरा, जादू और फ्यूचर का Krrish भी प्रेजेंट के Krrish के साथ जूनियर रोहित को जिंदा वापस लाने ब्लैक होल में चले जाते हैं। फ्यूचर का Krrish भी अपने बेटे जूनियर रोहित को बचाने के लिए खुद को कुर्बान करने के लिए तैयार हो जाता है। ब्लैक होल पर पहुंचते ही काशुबा की आर्मी दोनों Krrish पर हमला कर देती है। अब वहां सुपर नेचुरल पावर्स की मदद से काशुबा और Krrish में सुपर फाइट शुरू हो जाती है। काशुबा कहता है कि तो आखिरकार तुम लोगों ने मुझे ढूंढ ही लिया। काशुबा कहता है कि तुम लोग जूनियर रोहित को बचाने ब्लैक होल के अंदर आ तो गए हो, लेकिन वापस नहीं जा पाओगे और यहाँ सिर्फ मेरा राज चलता है, तुम लोग मेरा यहाँ कुछ नहीं बिगाड़ सकते। तब रोहित मेहरा कहता है कि हम तुमको वक्त से पहले नहीं मार सकते, तुम्हारा मरने का समय तो तय है, और वो भी मेरे ग्रैंडसन रोहित के हाथों। फिर काशुबा कहता है कि मैं जूनियर रोहित को अभी इस जगह मारकर फ्यूचर को बदल दूंगा। फिर रोहित मेहरा कहता है कि मैं या तुम फ्यूचर को नहीं बदल सकते, लेकिन मैं फ्यूचर की घटनाओं को होने से पहले ही घटित कर सकता हूं। रोहित मेहरा जान चुका था कि काशुबा को टाइम से पहले नहीं मारा जा सकता, इसलिए रोहित मेहरा ने अपने एक्सपेरिमेंट की मदद से उस जगह पर टाइम को फॉरवर्ड कर दिया था और वो जिस समय ब्लैक होल पहुंचे वो फ्यूचर यानी अर्थ के मुताबिक ईयर 2040 था और ईयर 2040 में ही काशुबा ने जूनियर रोहित के हाथों मरना है, इसलिए 2040 में होने वाली घटनाएं उस ब्लैक होल पर घटित होने लग जाती हैं। जूनियर रोहित बड़ा हो जाता है और उसके पास सुपर पावर्स और ज़्यादा बढ़ जाती हैं। अब काशुबा और जूनियर रोहित के बीच सुपर फाइट होती है और काशुबा जूनियर रोहित के हाथों मारा जाता है। काशुबा के मरने के बाद रोहित मेहरा टाइम को फिर से उसी समय में ले आता है, मतलब अब जूनियर रोहित फिर से अपने बचपन वाले टाइम में वापस आ जाता है। अब प्रेजेंट का क्रिश और जूनियर रोहित रोहित मेहरा की मदद से वापस अर्थ पर आ जाते हैं, लेकिन जादू फ्यूचर का क्रिश और रोहित मेहरा हमेशा के लिए ब्लैक होल पर ही कहीं खो जाते हैं। तो दोस्तों, हमारी इस वीडियो को और पिछली सभी फैन थ्योरीज को देखने के लिए आपका thanks.